Hello everyone, welcome to my channel ethical Sharmaji. आज के वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का जवाब देने वाला हूँ मैं, जो कि मुझसे बहुत लोगों ने पूछा है, कई सब्सक्राइबर ने मेरे से पूछा है, और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने सोचा कि इस पर क्यों ना वीडियो बना दूँ जो कि सभी लोगों की हेल्प करेगा जिनके दिमाग में ये क्वेश्चन आता है। तो क्वेश्चन है कि cybersecurity के एरिया में कैसे शुरुआत करी जाए। तो आप एक स्टूडेंट भी हो सकते हैं, आप एक नॉन आईटी बैकग्राउंड के भी हो सकते हैं, आप एक आईटी बैकग्राउंड के भी हो सकते हैं, जैसे डेवलपर, फ्रंट एंड या फिर बैक एंड पे, लेकिन आपको cybersecurity एरिया में आना है, ठीक है। तो सभी लोगों के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और कैसे सीखा जाए, कैसे स्टार्ट करा जाए cybersecurity में, इस पर हम बात करेंगे आज बहुत ही डिटेल में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछूंगा कि हम किसी भी चीज़ को कैसे सीखते हैं, है ना। जैसे आपके घर में कोई बच्चा होगा, या फिर जब हम छोटे थे तो हमने लेट से इंग्लिश लैंग्वेज सीखी, तो हमने कैसे सीखी, हमने उसकी शुरुआत कैसे करी? हमने सबसे पहले अल्फ़ाबेट सीखे ए टू जेड, फिर उसके बाद हमने वर्ड फॉर्मेशन सीखी, ठीक है, स्पेलिंग्स एंड ऑल, फिर वर्ड कैसे फॉर्म होता है। फिर उसके बाद हमने सेंटेंस फॉर्मेशन सीखी, सेंटेंस फॉर्मेशन में के बाद हमने grammar and all, tenses and all सीखी। तो अगर मैं आपको उस टाइम पे जब आपको लैंग्वेज बिल्कुल नहीं आती, आपको अल्फ़ाबेट्स नहीं आते, आपको अगर वर्ड्स नहीं आते लिखने, आपको सेंटेंसेस नहीं आते, आपको लिखना बोलना नहीं आता, और मैं आपको बोलूँ कि स्पीच देनी है इंग्लिश में पाँच मिनट के अंदर अंदर, तो क्या आप दे पाओगे? नहीं, बहुत कम चांसेस हैं कि आप दे पाओगे, बल्कि इम्पॉसिबल ही होगा उस टाइम पे जब आपको कुछ पता ही नहीं है। तो तो ये मैं आपको एग्जांपल इसलिए दे रहा हूँ कि कई लोग मुझसे पूछते हैं कि सर मेरे को cybersecurity में ना कुछ नहीं आता और मेरे को सर्टिफाइड एथिकल हैकर बनना है। जब मैं उनसे पूछता हूँ कि कितना टाइम आप डिवोट कर सकते हो, तो वो कहते हैं कि सर मेरे पास ना, मैंने सोचा है कि दो तीन महीने में करना है मुझे, तो आप मुझे कोई ट्रेनिंग सजेस्ट कर दो, कुछ कर दो, और मुझे दो तीन महीने के अंदर अंदर सर्टिफाइड एथिकल हैकर बनना है। तो स्टेप बाय स्टेप नहीं हुआ ना ये। हो सकता है आप कर लो, हो सकता है आप अचीव कर लो, आप दिन के अठारह अठारह घंटे अगर पढ़ोगे तो शायद आप दे पाओ, बट एक स्टेप बाय स्टेप अप्रोच नहीं होती है। कई लोग मुझसे कहते हैं कि सर मुझे O S C P exam clear करना है, और मैं उनसे पूछता हूँ कि आपका बैकग्राउंड क्या है, तो वो कहते हैं कि सर मैं एक जावा डेवलपर हूँ या मैं नॉन आईटी में हूँ और मेरे को ओ एस सी पी करना है। तो यार बहुत ज़्यादा मुश्किल है, मैं डरा नहीं रहा हूँ, मैं एक्चुअल में आपको बता रहा हूँ कि आपके बेसिक्स बहुत स्ट्रांग होने चाहिए ओ एस सी पी के लिए स्पेशली, और उसके बाद आपको प्रैक्टिकल नॉलेज होनी चाहिए, एटलीस्ट तीन साल की आपको पेनिट्रेशन टेस्टिंग की नॉलेज होनी चाहिए, तब आप ओ एस सी पी क्लियर कर सकते हो। हो सकता है कि शायद आपको पेनिट्रेशन टेस्टिंग की नॉलेज ना भी हो, तब भी आपने प्रैक्टिकली कर करके कर करके आपने सीख लिया हो, आपने एज अ पेनिट्रेशन टेस्टर कहीं जॉब नहीं करी हो, बट आपने काम ही इतना कर लिया हो, खुद से खुद से इतना सीख लिया हो कि आप वो क्लियर कर लो। पॉसिबिलिटी है बट बहुत कम, ठीक है। तो मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इस एरिया में, cybersecurity के एरिया में अगर आपको आना है तो बेसिक्स आपके बहुत स्ट्रांग होने चाहिए, फंडामेंटल्स आपके बहुत स्ट्रांग होने चाहिए।
अब आप कहोगे कि सर फंडामेंटल और बेसिक्स की बात ना सारे करते हैं, पर cybersecurity में बेसिक्स है क्या, क्या हमें आना चाहिए ताकि हम cybersecurity एरिया में आ पाएँ या हम एक जॉब कर पाएँ cybersecurity एरिया में, इंटरव्यू क्लियर कर पाएँ। तो वो तीन एरियाज में मैंने डिवाइड करा है जो मेरे अकॉर्डिंग आपको अगर इन तीन की नॉलेज है तो cybersecurity में आप बहुत अच्छा कर पाओगे और आपको ज़्यादा दिक्कतें नहीं होंगी। तो पहली चीज़ वो है नेटवर्क। अब कई लोगों को जब मैं सजेस्ट करता हूँ कि आपको नेटवर्क की नॉलेज होनी चाहिए तो वो कहते हैं सर नेटवर्क तो बहुत बड़ी फील्ड है और नेटवर्क एक्चुअल में है क्या हमें समझ नहीं आता, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। हम टूल्स पर फोकस करते हैं, हम एन मैप सीखने लग जाते हैं, हम नेट कैट सीखने लग जाते हैं, ठीक है, और मेटास्प्लॉइट एंड ऑल हम सीखने लग जाते हैं, लेकिन हमें एक्चुअल में नेटवर्क समझ नहीं आता क्या है। तो मैं उन लोगों को बहुत ही क्लियरली समझाना चाहूँगा कि नेटवर्क को आप ना बहुत आसान तरीके से समझो। जैसे सोशल मीडिया नेटवर्क है, फेसबुक है, क्या है? सोशल मीडिया नेटवर्क है। हम क्या करते हैं उसमें कि हम एक दूसरे से कनेक्ट कर पाते हैं, मैसेजेस कर पाते हैं, पोस्ट कर पाते हैं इंटरनेट के ज़रिए, राइट, चाहे हम कहीं भी हों। ऐसे ही Linkedin है, क्या है, एक तरीके से प्रोफेशनल नेटवर्क है जिसमें जो जितने भी प्रोफेशनल्स होते हैं जो ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं वो जुड़ पाते हैं। ऐसे ही जो कंप्यूटर नेटवर्क है इसमें क्या है कि आपस में जो कंप्यूटर डिवाइसेज हैं वो आपस में कम्युनिकेट कर पाए, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब क्यों नेटवर्क आपको आना चाहिए? क्योंकि जितने भी अटैकर्स होते हैं वो जनरली एक मशीन को हैक करने के बाद रुकते नहीं हैं, वो ये देखते हैं कि उस नेटवर्क में जितनी और मशीन्स हैं उनमें भी वो कैसे एक्सेस गेन कर पाएँ। जैसे distributed denial of service attack होता है, वो कैसे होता है कि एक मशीन को हैक करके अटैकर रुकता नहीं है, वो एक पूरे नेटवर्क, उसी नेटवर्क में जिस मशीन, जिसमें वो मशीन है, जिसको उसने हैक करा है, जिसमें उसको एक्सेस मिली है, वो उससे जुड़ी हुई मशीन्स को भी देखता है और हैक करता है। तो उसको एक बॉटनेट बोलते हैं, जितनी भी सारी मशीन्स को हैक कर लेता है उसकी एक्सेस उसको मिल जाती है अटैकर को, फिर उसके जरिए वो डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक करता है। डिस्ट्रीब्यूटेड बोलते हैं इसको, distributed denial of service attack. बहुत सारी मशीन्स हो गई, बॉटनेट हो गया। तो अगर आपको इसके बारे में नॉलेज नहीं होगी तो आप बचा कैसे पाओगे? क्योंकि cybersecurity का मतलब क्या है कि आप सिक्योर कर रहे हो साइबर स्पेस को, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी में हो गए। तो अगर आपको आना है तो आपको उसकी नेटवर्क की नॉलेज तो होनी चाहिए, आपको बेसिक्स पता होने चाहिए, आपको प्रोटोकॉल पता होना चाहिए नेटवर्क के, आपको नेटवर्क डिवाइसेस के बारे में पता होना चाहिए, राउटर, स्विचेस, हब्स, और आपको पता होना चाहिए ओएसआई मॉडल पता होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आप यूट्यूब लिखते हो H T T P S YouTube dot com browser पे, तो उसके बैक एंड में क्या होता है, three way handshake, four way handshake. तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, उसके बाद जाके आप और चीज़ें सीखो। तो आपको नेटवर्क का पता होना चाहिए, सेकंड पॉइंट आता है कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। जब मैं कहता हूँ कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इसका मतलब ये नहीं है कि आप सी, सी प्लस प्लस सीखो। ज़्यादातर मैं लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि आप पाइथन सीखो। क्यों? उसका ये कारण है कि पाइथन एक ऐसी लैंग्वेज है जिसका सिंटेक्स बहुत ज़्यादा आसान है कंपेरेटिवली बाकी लैंग्वेजेस से। लाइंस ऑफ कोड उसमें कम लिखना पड़ता है क्योंकि वो लाइब्रेरी डिपेंडेंट बहुत ज़्यादा है, रीयूजेबल कंपोनेंट हम यूज़ कर सकते हैं लाइब्रेरी से। मल्टीपर्पज़ लैंग्वेज है, एक्सप्लॉइट्स भी पाइथन में लिखे जाते हैं, पाइथन और भी कई फील्ड में आती है काम, तो आप पाइथन सीखो। अब अगेन क्वेश्चन आता है कि मैं आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ एज अ पिलर, एक तरीके से कहूँगा मैं cybersecurity का, क्यों? इसका आंसर ये है कि आप जितनी भी चीज़ें आसपास देखोगे अपने, जितनी भी कंप्यूटर रिलेटेड चीज़ें हैं, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर्स हैं, चाहे वो वेब एप्लीकेशन हो, आईओएस हो, चाहे वो एंड्रॉयड हो, चाहे वो क्लाउड हो, कुछ भी हो, वो किससे डेवलप होता है? प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से ऑब्वियसली। जो आप मोबाइल यूज़ करो उसमें जो एप्लीकेशंस यूज़ हैं, अगर वो एंड्रॉयड यूज़ करो तो आप जावा पे बेस, वो बेस्ड है ना। तो अगर आपको यही नहीं पता होगा कि वो डिज़ाइन कैसे हुई तो आप उसको पेनेट्रेट कैसे कर पाओगे, उसमें आप कैसे एक्सेस ले पाओगे, राइट? आपको टेस्ट क्या करना होता है, एथिकल हैकर्स क्या करते हैं, एक तरीके से वो भी हैक करते हैं लेकिन उनको उनको परमिशन मिली होती है। पेनिट्रेशन टेस्टर हम क्या करते हैं, हम सेम ही तो काम करते हैं, लेकिन हमें परमिशन मिली होती है कि आप इस एप्लीकेशन में आपको उसकी एक्सेस लेनी है और आपको बताना है कि आपने कैसे एक्सेस ली, तब जाके हम उसको रोक पाएंगे, सो that कि जिन दरवाजों से, जिन वल्नरेबिलिटीज़ को आपने यूज़ करा है उनको जब हम फिक्स कर देंगे तो उसके बाद वो जो अटैकर्स होंगे, मेलिशियस अटैकर्स, वो उनको नहीं कर पाएंगे एक्सप्लॉइट। ठीक है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में, कैसे एप्लीकेशंस बनती हैं, आर्किटेक्चर कैसे बनता है एप्लीकेशन का, वेब सर्वर्स हो गए, ये आपको पता होना चाहिए। तीसरी चीज़ जो हम बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट, वो हम बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की। अब ऑपरेटिंग सिस्टम मैं जो सजेस्ट करता हूँ वो जनरली सजेस्ट करता हूँ काली लिनक्स। अब आप कहोगे कि सर काली लिनक्स ही क्यों कर रहे हो आप, वैसे तो पैरट भी है, बहुत सारे सिक्योरिटी ऑपरेटिंग सिस्टम भी है, सिक्योरिटी अगर मैं भूल जाऊँ और भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, उबंटू है, ठीक है, विंडोज़ है, तो वो क्यों नहीं? तो देखो काली लिनक्स में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वर्ल्ड वाइड एथिकल हैकर्स भी और मेलिशियस हैकर्स भी, जो ब्लैक हैट हैकर्स होते हैं, दोनों ही काली लिनक्स को यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें सिक्योरिटी टूल्स बहुत सारे हैं और एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल जाता है कि आप जब सिक्योरिटी टूल्स सारे कॉन्फ़िगर्ड होते हैं, इंस्टॉल्ड होते हैं, तो आपको पता होता है कि अगर इंफॉर्मेशन गैदरिंग फेज चल रहा है तो इंफॉर्मेशन गैदरिंग का टूल यूज़ करूँगा। मेरे को अगर एक्सेस लेनी है, ठीक है, अगर एक्सेस लेनी है तो मुझे उसके टूल्स मिल जाएंगे, मेरे को मेंटेन करनी है एक्सेस, उसके टूल मिल जाएंगे, मेरे को अगर लॉग्स क्लियर करने हैं उसके मिल जाएंगे। तो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। और सबसे बड़ी बात, अगर आप, अगर आपको एक cybersecurity में आना है तो एक तरीके से मैं तो कंपेयर करता हूँ, cybersecurity प्रोफेशनल पुलिस वाले हो गए और जो ब्लैक हैट हैकर्स हो गए, जो मेलिशियस हैकर्स हो गए, वो हो गए आपके चोर। अगर आपको चोर को पकड़ना है तो आपको पता होना चाहिए ना कि जो चोर है वो चोरी कैसे करता है। अगर आपको नहीं पता होगा तो आप उसको कैसे पकड़ोगे, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। हथियार तो आपके सेम होने चाहिए ना। आप पानी की बंदूक लेके जाओगे किसी ऐसे बंदे के सामने जिसके पास रियल की बंदूक है तो, तो आपको मार देगा। आप थोड़ी कहोगे कि हाँ होली है। <laughs> ठीक है, तो इसीलिए मैं कहूँगा कि ये जो तीन एरियाज हैं ये मेरी तरफ से आपके लिए प्री रिक्विजिट एरियाज हैं। जब मैं प्री रिक्विजिट कहता हूँ तो मतलब ये तीन एरिया के बारे में आपको पता होना चाहिए, तब जाके आप cybersecurity में एंटर कर सकते हो। ठीक है, तब जाके आप पढ़ सकते हो कि एथिकल हैकिंग क्या है, और आप पढ़ सकते हो उसके बाद पेनिट्रेशन टेस्टिंग कैसे करी जा सकती है। ठीक है, मतलब मेरा कहने का मतलब ये ये आपके लिए ए बी सी डी हो गई। फिर वर्ड फॉर्मेशन आपको धीरे धीरे पढ़नी है, जैसे इंग्लिश का मैंने आपको एग्जांपल दिया था, तब जाके आप सोचोगे कि मैं सर्टिफाइड एथिकल हैकर के लिए तैयारी करूं, मैं बुक पढ़ूं, जो मैंने आपको सजेस्ट कर दी मैट वॉकर, या अगर आपको मैट वॉकर नहीं पसंद आप बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, है ना। अब क्वेश्चन आता है कि सर ये तो आपने मुझे बता दिया कि तीन प्री रिक्विजिट्स हैं ये, लेकिन मैं पढ़ूं कहाँ से, मैं कौन से वीडियोस देखूं, क्योंकि जब मैं यूट्यूब पर सर्च करता हूं नेटवर्क के बारे में तो बहुत सारे चैनल्स आ जाते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग क्या है, मतलब मैं क्या सजेस्ट करता हूं आपको, तो देखो यार, सबके जो इंटरेस्ट एरिया होते हैं ना, किसी को किसी की लैंग्वेज समझ में आती है। जैसे आप भी मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हो तो क्यों आए हो, हो सकता है कि आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हो, हो सकता है कि जिस तरीके से मैं आपको समझाता हूँ आपको समझ में आता हो। तो ऐसी ना अपनी अपनी प्रेफरेंस होती है। बट मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको प्रोग्रामिंग सीखनी है, जैसे पाइथन सीखनी है, तो एक यूट्यूब चैनल है द न्यू बॉस्टन। तो मेरे अकॉर्डिंग आप उस चैनल पे जाके, द न्यू बॉस्टन चैनल पे जाके प्रोग्रामिंग सीख सकते हैं। अगर आपको नेटवर्क सीखना है तो नेटवर्क के लिए आपको बहुत सारे यूट्यूबर्स मिल जाएंगे, अगर आप यूट्यूब से सीखते हैं तो जनरली, नहीं तो बुक्स मिल जाएंगे आपको। अब नेटवर्क के अगर आपको सीखना है तो हैकर्सप्लॉइट एक यूट्यूबर है, उसका आपको मिल जाएगा। मैंने भी थोड़े बहुत वीडियोस बनाए हुए हैं, जैसे एन मैप पे बनाए हुए हैं, आप वो देख सकते हैं। अगर आपको प्रोग्रामिंग के, प्रोग्रामिंग तो चलो हो गई, आपको नेटवर्क भी हो गया, अगर आपको काली लिनक्स सीखनी है तो उसके आपको यूट्यूब पे बहुत सारे मिल जाएंगे कि काली लिनक्स कैसे सीखें। तो ये आपको डिस्कवर करना पड़ेगा कि काली लिनक्स जो वो सिखा रहा है बंदा वो आपके अकॉर्डिंग सही है नहीं है, है ना। काली लिनक्स कहने को मैं भी सिखा सकता हूँ, ये सारी चीज़ें नेटवर्क भी सिखा सकता हूँ, पर बहुत सारा कंटेंट ऑलरेडी अवेलेबल है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं थोड़ा सा फोकस एरिया चलूँ, फोकस एरिया को लेके चलूँ, प्लेलिस्ट को लेके चलूँ, ठीक है। बुक्स बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं, आप नेटवर्क अगर सर्च करोगे तो नेटवर्क के concept, network fundamentals, network security आपको बहुत मिल जाएंगे कॉन्सेप्ट, है ना। अगर नहीं मिलते फिर भी तो आप मेरे को कम्युनिकेट करो, मेरे को कांटेक्ट करो, मैं आपको बुक दे दूंगा, सजेस्ट कर दूंगा कि ओके ये बुक है, ये पीडीएफ है, ये पढ़ लो, ठीक है। कई सारे फंडामेंटल कोर्सेज हैं जो प्री रिक्विजिट आपको कराते हैं, cybersecurity के प्री रिक्विजिट्स, जो आपको नेटवर्क के कोर्स कराएगा। एक ही वीडियो होगा जिसमें आपको पूरा नेटवर्क सिखा देगा। आप ऐसे वीडियोस भी देख सकते हैं। आप सर्च करेंगे नेटवर्क सिक्योरिटी फंडामेंटल्स या फिर नेटवर्क फंडामेंटल्स, वो आपको सब बता देगा, नेटवर्क डिवाइसेस से लेके टीसीपी आईपी से लेके सब बता देगा, प्रोटोकॉल्स एंड अदर, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो जो मैंने समझाया वो आपको समझ में आएगा और आप अब मेरे से ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछेंगे कि सर मैं एक नॉन cybersecurity एरिया में हूँ और मुझे OSCP करना है। सबसे पहले जो मेरा, अभी भी मैं इसको समराइज़ कर रहा हूँ पूरे वीडियो को, कि आप सबसे पहले बेसिक्स करें। बेसिक्स में मैंने आपको क्या बताया, आप नेटवर्क करें, नेटवर्क के बाद आप ऑपरेटिंग सिस्टम कर सकते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम काली लिनक्स करें, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सीखें जो कि पाइथन है। पाइथन अगर आप यूट्यूब से नहीं सीखना चाहते तो उसके भी बहुत सारे सॉल्यूशन है, कोडिंग ब्लॉक्स है आपका, और लर्न पाइथन डॉट ऑर्ग है, ठीक है, वेबसाइट है, वेबसाइट से सीख सकते हैं, ऑनलाइन कंपाइलर्स भी अवेलेबल हैं, ठीक है, बहुत सारे सॉल्यूशंस हैं, तो आप वो सीख सकते हैं। जब आप ये तीनों कर लेंगे उसके बाद बात आती है कि अब क्या, what Next. उसके बाद हम बात करते हैं कि आप अगर एक्चुअल में आपको चाहिए क्या, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपको क्या जॉब करनी है, क्या आपको सर्टिफिकेशन करना है, क्या आपको अपनी स्किल अपग्रेड करनी है। तो जब आप ये तीनों कर लोगे तो उसके बाद का स्टेप आता है, अगर आपको लेट से जॉब में जाना है तो जॉब में जाना है तो ये मतलब नहीं है कि आपको सर्टिफिकेट होगा तभी आपको लेंगे, नहीं, ऐसा ऐसा कौन कह रहा है। सर्टिफिकेट एक एडेड एडवांटेज ज़रूर है, बट जिस बंदे में अगर नॉलेज है, इंटरव्यूअर को मतलब होती है नॉलेज से। हाँ, एच आर आपको प्रेफरेंस दे सकते हैं, आपका रिज्यूमे सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आप सर्टिफाइड हो, बट जो टेक्निकल इंटरव्यूअर होगा वो आपकी नॉलेज चेक करेगा, उसको सर्टिफिकेट एक पीस ऑफ पेपर है, कुछ मतलब नहीं होता उससे उससे, ठीक है। तो आप नॉलेज पे पहले फोकस करें, आपको जॉब मिल जाएगी इजीली। ऐसे मेरे कई सारे दोस्त भी हैं जिनको जॉब मिल गई है, कई तो ऐसे भी हैं जो मेरे से इंस्टाग्राम पे बात करते हैं कि सर इंटरव्यू है तो मैं क्या-क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो मैंने उनकी हेल्प करी है और उनका इंटरव्यू भी क्लियर हुआ है, ठीक है। तो इट इज़ नॉट about कि आपको सर्टिफिकेशन करना ही करना है, बट हाँ एक एडेड एडवांटेज है। तो आप क्या कर सकते हो, आप बेसिक्स जब ये तीनों कर लोगे उसके बाद आप सिक्योरिटी में आओगे, मतलब आपको नेटवर्क का आइडिया हो गया, अब नेटवर्क को मैं सिक्योर कैसे करूं, दैट इज नेटवर्क सिक्योरिटी. आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का आइडिया हो गया तो आप एप्लीकेशन कर सकते हो कि एप्लीकेशन सिक्योरिटी में जा सकते हो, अलग-अलग एरियाज हैं, आप इंफ्रास्ट्रक्चर सिक्योरिटी में जा सकते हो। तो आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, लेट से आपने इन तीन चीज़ों को पढ़ लिया है तो इन तीन चीज़ों में भी आपका कोई फेवरेट होगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड करोगे कि आपको कौन सी फील्ड में जाना है, एप्लीकेशन सिक्योरिटी में, नेटवर्क सिक्योरिटी में, infrastructure security, cloud security, IoT security, बहुत सारी चीज़ें, या आप ऑल इन वन भी हो सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद आपको एरिया डिसाइड करना पड़ेगा। जब आप एरिया डिसाइड कर लोगे कि सर मेरे को तो एप्लीकेशन सिक्योरिटी में जाना है और मेरे को एप्लीकेशन सिक्योरिटी में जॉब चाहिए, तब मैं आपको उसके बताऊंगा कि आपको उसके लिए क्या-क्या सीखना पड़ेगा। कि एप्लीकेशन सिक्योरिटी का अगर आपको बनना है या बग बाउंटी में जाना है आपको, तो आपको उसके लिए क्या कहना चाहिए। तो वो इस वीडियो में कवर नहीं हो पाएगा क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक है अगेन।
तो ऐसे एक पाथ बनता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि कई सारे आपके भी ऐसे दोस्त हो सकते हैं जिनको cybersecurity में जाना है। आजकल के इस डिजिटल टाइम में जिसमें कोरोना चल रहा है और पेंडेमिक है पूरा, तो सब ऐसे ही फैला पड़ा हुआ है, सारे लोग घर से काम कर रहे हैं, तो cybersecurity धीरे धीरे और ज़्यादा बढ़ती जा रही है, जो उसकी नीड है वर्ल्ड वाइड। ऐसा ही नहीं है क्योंकि ये जो पेंडेमिक है वर्ल्ड वाइड है, तो जॉब्स जो है वो इसकी ज़्यादा क्रिएट हो रही है। तो कई लोग स्विच भी करना चाह रहे हैं कि cybersecurity एरिया में आ जाएं, ये आगे चल के आने वाले टाइम में बहुत अच्छा रहेगा। तो इसीलिए और मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप लोगों से शेयर करें इस वीडियो को। और अगर आपको ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस आते हैं, आप मेरे से ज़रूर क्वेश्चन पूछें। क्वेश्चन पूछने के लिए मैं कभी मना नहीं करता। हाँ, एक मैंने कवर कर लिया तो आप दोबारा उसको ना पूछें, आप वीडियो देख सकते हैं क्योंकि। तो और कुछ क्वेश्चन पूछें आप, जैसे कुछ और क्वेश्चंस मेरे पास हैं तो मैं उनको नेक्स्ट वीडियोस में डालूंगा इसी प्लेलिस्ट की QnA, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम करेंगे कुछ ऐसे ही क्वेश्चंस के आंसर। तब तक के लिए stay tuned, keep learning, bye bye.